गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर सेवन ग्रीन प्लांट्स को स्टार्ट कर रहे हैं। आपने अपने स्कूल के आसपास के गार्डन या फिर घर के पास वाले गार्डन में बहुत तरह के प्लांट्स देखे होंगे। सभी प्लांट्स में लगभग मोस्ट ऑफ the plants में ग्रीन लीव्स ही होते हैं। आपने ये सोचा है कि ऐसा क्यों होता है, लीफ का कलर ग्रीन ही क्यों होता है? ये एक ग्रीन पिगमेंट होता है जिसे हम क्लियर क्लोरोफिल कहते हैं, उसकी वजह से ग्रीन होता है। जैसा कि हम जानते हैं प्लांट्स भी एक लिविंग थिंग ही है, ये अपना खाना खुद बनाते हैं। प्लांट्स के ग्रीन लीव ही प्लांट को फूड बनाने में हेल्प करते हैं। तो चलिए पहले हम लीफ के डिफरेंट पार्ट्स के बारे में जानते हैं। Parts of a leaf: stalk, leaf blade, main vein and side veins. ये कुछ डिफरेंट पार्ट्स होते हैं एक लीफ के। फर्स्ट हम बात करेंगे स्टॉक के बारे में। लीफ जिस स्टेम के साथ जुड़ा होता है वह स्टॉक के हेल्प से ही, इसे पेटियोल भी कहा जाता है। सेकंड है लीफ ब्लेड। किसी भी लीफ का जो फैला हुआ ब्रॉड पार्ट होता है, जो सरफेस, पूरा जो सरफेस हम देखते हैं वो लीफ ब्लेड ही है। इसे लेमिना भी कहा जाता है। ये लीफ को सनलाइट ट्रैप करने में हेल्प करता है। थर्ड है मेन वेन। मेन वेन को मिड रिब भी कहा जाता है। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ, यहाँ तक, उसे ही मेन वेन कहा जाता है। ये लीफ के मिडिल पार्ट के थ्रू क्रॉस करता है। फोर्थ है साइड वेन। किसी भी लीफ के मेन वेन से बहुत सारे वेन्स निकलते हैं जिसे हम साइड वेन्स भी कहते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये जो साइड से निकला है वही साइड वेन्स कहलाता है। ये veins water, minerals and prepared food जो लीफ प्रिपेयर्ड किया रहता है वो प्लांट के एक पार्ट, डिफरेंट पार्ट्स में ट्रांसफ़र करवाता है। अब हम बात करते हैं लीव्स का काम क्या होता है। लीव्स ही प्लांट के लिए फूड प्रिपेयर करता है, इसीलिए इन्हें प्लांट का किचन या फिर फूड फैक्ट्रीज कहा जाता है। लीफ का सेकेंड फंक्शन होता है लीव्स पर प्रेजेंट स्टोमाटा के थ्रू ही प्लांट्स ब्रीथ करते हैं। इसका थर्ड फंक्शन होता है कि लीव्स जो है वो प्लांट्स को शेप एंड कलर प्रोवाइड करवाते हैं। तो आज के लिए इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर को कंटिन्यू रखेंगे। Thank you.